हेलो एंड कैसे हो आप सब लोग। मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं BIOLOGYWALA। तो हम नेक्स्ट वीडियो लेकर के आए हैं आज RESPIRATION चैप्टर से। प्लांट RESPIRATION को हम यहाँ पढ़ने वाले हैं। तो इससे पहले आपने फोटोसिंथेसिस और ट्रांसपोर्ट इन प्लांट इन प्लांट को देख लिया है। तो अभी हम देखेंगे आपका RESPIRATION इन प्लांट वाले चैप्टर को, जिसमें कि आपको पता है कि GLYCOLYSIS पढ़ते हैं, क्रेब्स साइकिल पढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन पढ़ते हैं। The most important chapter it is. एक एक चीज़ यहाँ समझने वाली होती है और मेटाबॉलिक पाथवेज हैं कुछ जो कि आपको लर्न भी करने होते हैं। थोड़ा समझना है, थोड़ा चीज़ों को लर्न करना है। बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से क्रिएट होते हैं, तो छोटे-छोटे सवाल बनते हैं। तो करते हैं चलो वीडियो को शुरू, और ज़्यादा बातें नहीं करते होते। ये बाकी ध्यान रखना है, पिछले वाले चैप्टर हैं वो पीछे आपको वीडियो मिल जाएंगे चैनल पे, वहाँ से जाके देख लेना। बाकी अपने दोस्तों को शेयर कर देना। टीजीटी हो, पीजीटी हो, NEET हो, कोई भी एग्जाम हो, जीआईसी का जो टीजीटी हो चाहे वो हो, तो सभी एग्जाम में आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहने वाली वीडियोस होती हैं। आप लोगों को ऐसा लगता होगा कि पता नहीं जो गवर्नमेंट के एग्जाम होते हैं उनमें क्या पूछते हैं, ऐसा नहीं होता। बेसिक ही सब पूछते होते हैं, बेसिक ही लोगों का कमज़ोर होता है, हायर सबको आता होता है, बेसिक नहीं आता होता। तो इसके लिए मैंने सोचा एक प्रयास करता हूँ। तो करते हैं शुरू वीडियो को। बाकी आपको ये नोट्स वगैरह चाहिए होते हैं तो आप मुझे बता देना, कमेंट कर देना, तो I will provide the notes to you. ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम है RESPIRATION। एक्चुअल में नाम होना चाहिए था सेल्यूलर RESPIRATION। प्लांट के केस में पढ़ रहे हैं, यहाँ हम वो नहीं पढ़ रहे होते कि भाई गैसेस कैसे जाएंगी कैसे आएंगी, फिर भी मैं उस पर एक मिनट के लिए बात कर लेता हूँ आपके साथ में। अगर हम प्लांट के केस में बात करते हैं तो प्लांट में गैसेस जो ट्रांसपोर्ट होता है, हर एक पार्ट अपना जिम्मेदारी खुद लेता है गैस की ट्रांसपोर्ट की। रूट अपने जो सराउंडिंग होती है वहाँ से खुद ले रहे होते हैं, स्टेम्स के ऊपर लेंटिसेल्स होते हैं वो उससे अपना खुद ले रहे होते हैं, और लीव्स अपना खुद से कर रही होती हैं। तो सब, क्योंकि प्लांट में भी ऐसा तो होता नहीं तुम्हारी तरह हार्ट होता है और heart will transport the blood and blood will carry the oxygen to the tissues, ऐसा वहाँ चक्कर नहीं है। वहाँ प्लांट के अंदर ऐसा है डायरेक्ट हर एक पार्ट को अपनी जिम्मेदारी खुद की उठानी होती है। तो गैसेस ट्रांसपोर्ट कर लेते हैं। इसी चक्कर में प्लांट एक और काम करता है कि जो सरफेस एरियाज होते हैं, जो लिविंग टिश्यू है वो सरफेस एरिया पर रखता है, जितना भी लिविंग पार्ट है उसको बाहर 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 रखता है, अंदर नहीं रखता है ज़्यादा, वरना फिर डिफ्यूजन से गैसेस जो है पहुंच नहीं पाएंगी, ये वाली प्रॉब्लम क्रिएट होगी। ठीक है ना। तो यहाँ हम जो है गैसेस ट्रांसपोर्ट नहीं पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे सेल के लेवल पर जो फूड होता है, फूड का जो ऑक्सीडेशन है वो कैसे होगा, and that is actual called as a cellular RESPIRATION। ठीक है, फाइनली उससे एनर्जी कैसे ऑब्टेन्ड होगी, वो वाला पार्ट हम यहाँ कन्वर्ट पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए करते हैं शुरू। यहाँ लिखा है it is an enzymatic controlled slow step wise oxidation of substrate is followed by production of energy and it is independent of light, so called dark RESPIRATION। तो यहाँ देखो लाइट का कोई आवश्यकता नहीं होती, आप इसको डार्क RESPIRATION कह सकते हैं। दूसरा, आप यहाँ पे इस वर्ड को बहुत ध्यान से देखेंगे, स्लो एंड स्टेप वाइज, तो ये एक मेन शब्द है स्लो होता है, स्टेप वाइज होता है। ऐसा नहीं होता कि भाई जो आपका फूड है उसका एक धमाका होगा और उस धमाके में फूड जो है वो टूट जाएगा और बहुत सारी एनर्जी रिलीज कर देगा, ऐसा नहीं होता, ठीक है। और ये आपका लाइट से भी इंडिपेंडेंट रहता होता है। और सबस्ट्रेट जो भी होता है, जैसे आपका लिपिड हो सकता है, जैसे आपका प्रोटीन हो सकती है, आपका कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, they all can be the substrate for respiration. वो डिपेंड करता है कैसी कंडीशन में कहाँ किस जगह पर कौन सबस्ट्रेट होता है। नेक्स्ट है it is an exothermic and amphibolic process, catabolic process mainly. तो यहाँ पर आपको समझा दूं मैं, एक तो एक्सोथर्मिक होता है, एनर्जी रिलीज करता है, दूसरा ये एम्फीबोलिक भी होता है, कुछ चीज़ें यहाँ बनती हैं तो कुछ यहाँ टूटती हैं। ज़्यादातर कैटाबॉलिक है मेनली, तो कैटाबॉलिक होगा मेनली, यहाँ ब्रेकडाउन होगा, लेकिन सिंथेसिस भी, कुछ कुछ चीज़ों की सिंथेसिस भी साथ साथ में होती रहती है, ठीक है। चलिए ये रिएक्शन आप देख लीजिएगा, इसमें आपको ग्लूकोज का ब्रेकडाउन दिखाया है। ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होकर के आपका क्या बन रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है और वाटर बन रहा है। तो यहाँ पे आप एक बात समझ लीजिएगा कि फाइनल प्रोडक्ट जो है अगर कार्बन डाई और वाटर है तो ये ध्यान रखना कि ब्रेकडाउन जो है पूरी तरह से हुआ है, कंप्लीट ऑक्सीडेशन हुआ है। और जब कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है तो एनर्जी की मात्रा भी खूब निकलती है। अगर कंप्लीट ऑक्सीडेशन नहीं होता तो एनर्जी कम निकलती होती है। तो ये रिएक्शन आपकी एरोबिक RESPIRATION की है, जिसमें कि आप देखेंगे ग्लूकोज का कंप्लीट ऑक्सीडेशन हुआ है with the presence of oxygen, और यहाँ हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बना है। साथ ही साथ एनर्जी निकली है 36 और 38 एटीपी, इट कुड बी 36 और 38, ये आप आगे जाकर के कैलकुलेटिव पार्ट है वहाँ समझाऊंगा। यहाँ लिखा है 686 किलो कैलोरी, जो 38 एटीपी जो होते हैं उनमें आपका 686 किलो कैलोरी उससे मिलती है। तो ये एक सवाल है जो आपको यहाँ से मिलेगा पेपर में, ये वाला सवाल आ जाता है, ये रिएक्शन से पूछते होते हैं कितना kilo calorie after burning of one glucose. तो ध्यान रखना इट कुड बी 686 किलो कैलोरी। तो ये सवाल है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, याद कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है sequence of respiratory substrate use during respiration. तो ये कह रहे हैं कि भाई आपकी सेल जो होती है, आपकी जो बॉडी है या सेल है जो आपकी, उसके सामने खाना परोसा गया है तो वो कौन से खाने को सबसे पहले खाना पसंद करेगी। तो जो मेन सबस्ट्रेट होता है आपका सेल्स का, वो आपका रहता है कार्बोहाइड्रेट। उसके बाद सेल फैट देखती है, सबसे बाद में प्रोटीन देखती है। मतलब प्रोटीन तो सेल जब ही तोड़ती है जब बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। वैसे तो आप खाने में कमी करते नहीं होंगे, तो उतना खाना तो होता ही है कि कार्बोहाइड्रेट भर भर के खाते हैं लोग, ठीक है। प्लांट में भी कार्बोहाइड्रेट होता है, लेकिन ये जरूरत डिपेंड करता है कि कहाँ पर ये फैट का करेगा, कहाँ पर ये प्रोटीन का करेगा। लेकिन सबसे मोस्ट फेवरेबल सबस्ट्रेट ये है इसका कार्बोहाइड्रेट है। उसके बाद ये फैट यूज़ करती हैं सेल्स, उसके बाद ये प्रोटीन्स को यूज़ करती होती हैं। तो एक क्वेश्चन यहाँ से ये क्रिएट होता है कि भाई फ्लोटिंग RESPIRATION किसे कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना होता है जब आपका सबस्ट्रेट कार्बोहाइड्रेट होता है, जब आपका सबस्ट्रेट फैट होता है, लिपिड होता है, तब आपका RESPIRATION कहलाता है फ्लोटिंग टाइप ऑफ RESPIRATION। और अगर आपका सबस्ट्रेट प्रोटीन है तो आपका RESPIRATION जो है वो प्रोटोप्लाज्मिक टाइप ऑफ RESPIRATION कहलाता है, ठीक है।
नेक्स्ट लिखा है plant do not have well defined respiratory organ. तो इस पर हमने अभी बोल के बताया था आपको कुछ बात कि भी प्लांट के पास रेस्पिरेटरी ऑर्गन तो होता नहीं है, लंग्स होते नहीं है, ऐसा तो है नहीं कि भाई वहाँ लंग्स हैं और वहाँ जो है ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट हो रहा है, पूरी बॉडी में घूम रही होती है। तो सभी का अपना अपना तरीका था, मैंने कहा था। तो यहाँ जैसे लिखा है स्टोमेटा से करते हैं, लेंटिसिल से करते होते हैं। It submerge hydrophyte, stomata absent. तो पानी वाले जो होते हैं उनमें स्टोमेटा एब्सेंट होते हैं। वहाँ स्टोमेटा क्या करेंगे, वहाँ पूरा वैसे ही पानी होता है, पानी में डिजॉल्व जो गैसेज होती हैं उनको ले लिया जाता है। सुपरफिशियल गैसेज एक्सचेंज अगर इन रूट एंड स्टेम, तो रूट और स्टेम में भी आपका थोड़ा बहुत एक्सचेंज गैसेज का हो जाता है, क्योंकि लिविंग पार्ट जो है वो सरफेस पर होता है तो आराम से चीज़ें मिल जाती हैं, ऐसा है। नेक्स्ट है सेलुलर RESPIRATION। तो एक्चुअल में हम यही पढ़ेंगे सेल के लेवल पर जो ब्रेकडाउन ऑफ फूड है वो किस प्रकार से होता है। दो प्रकार से सेलुलर RESPIRATION आपका हो सकता होता है, जिसमें कि एक प्रकार तो आपका है एरोबिक और दूसरा है एनारोबिक RESPIRATION, ठीक है। तो एरोबिक RESPIRATION जो होता है उसमें आपका ऑक्सीजन का यूज होता है, जहां एनारोबिक RESPIRATION है वहां आपका ऑक्सीजन का यूज नहीं होता है। ये कॉमन सी बातें हैं कि एनारोबिक RESPIRATION अगर होता है तो एनर्जी कम निकलेगी, अगर RESPIRATION एरोबिक होगा तो एनर्जी भरपूर मात्रा में निकलती होती है क्योंकि कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है। तो प्लांट में आपका देखो, प्लांट हो, सॉरी प्लांट हो चाहे आपके बैक्टीरिया हो चाहे आपका हम हो एनिमल्स हो, तो हर जगह ये वाली चीज़ चलती होती है, एरोबिक एनारोबिक चलता रहता है। तो कुछ कंडीशंस होती हैं जिनमें हमारे में भी एनारोबिक होता है, आपको पता भी होगा, जहाँ लैक्टिक एसिड बनता होता है मसल्स में आपकी, जैसे ईस्ट वगैरह जो फर्मेंटेशन करते हैं या फिर कुछ बैक्टीरिया होते हैं वो आपके एनारोबिक RESPIRATION करते होते हैं, ठीक है, और आपका बाकी जगह एरोबिक RESPIRATION मेनली चलता होता है। तो यहाँ इस चैप्टर में आपको एरोबिक और एनारोबिक दोनों के बारे में बात होगी। यहाँ पर जरा सा डिफरेंस लिखा हुआ है, एक बार इसको लर्न कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं। यहाँ लिखा है कि एरोबिक RESPIRATION जो है वो O2 डिपेंडेंट होता है, सही बात। माइटोकॉन्ड्रिया चाहिए होता है, अगर बैक्टीरिया है तो आपको पता है मीजोसोम होता है। Mesosomes are the infolding of the membrane of the bacteria. Bacteria के मेम्ब्रेन अंदर की तरफ को मुड़ करके सरफेस एरिया बढ़ाती है, उसके अंदर बहुत सारे respiratory enzyme, electron transport chain वगैरह चलती है, तो वहाँ से की रिक्वायरमेंट होगी मीजोसोम की बैक्टीरिया में। हमारे में माइटोकॉन्ड्रिया चाहिएगा, मतलब यूकैरियोट्स में। यहाँ कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है सबस्ट्रेट का, तो ग्लूकोज की बात हो रही है तो उससे 36 एटीपी या फिर 38 एटीपी बनते होते हैं। टोटल डिहाइड्रोजिनेशन स्टेप 6 है, वो आप देखेंगे पढ़ेंगे आगे कितनी बार डिहाइड्रोजिनेशन होता है, लेकिन यहाँ से आप इसे लर्न करेंगे। ये सवाल डायरेक्ट क्वेश्चन क्रिएट हो सकता है, कितनी बार डिहाइड्रोजिनेशन होता है। रेस्पिरेटरी क्वेश्चन कहीं एक होगा, अगर कार्बोहाइड्रेट होगा तो उसमें रेस्पिरेटरी क्वेश्चन एक होता है, अगर कार्बोहाइड्रेट से प्रोटीन वगैरह होंगी तो वहाँ एक से कम होगा, और लिपिड होगा तो एक से कम होगा, ऑर्गेनिक एसिड्स होंगे तो एक से ज़्यादा होगा। ठीक है, ये वाली बात आप ध्यान रखोगे। प्रोडक्ट फाइनली कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनते होते हैं क्योंकि कंप्लीट ऑक्सीडेशन है। एनारोबिक RESPIRATION आपका O2 इंडिपेंडेंट होता है, यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया नहीं चाहिए होता, ये पार्शियल ऑक्सीडेशन कराता है। दो एटीपी बनते हैं, बहुत कम मात्रा में एनर्जी रिलीज होती है जब आपका RESPIRATION एनारोबिक होता है। और यहाँ रेस्पिरेटरी जो क्वोशेंट है वो आपका, सॉरी टोटल जो डिहाइड्रोजनेशन स्टेप है वो एक है, क्योंकि आपको पता लगेगा आगे चल के कि केवल जो GLYCOLYSIS है, RESPIRATION जो एनारोबिक होता है उसमें आपकी केवल GLYCOLYSIS is that only part where dehydrogenation occurs, तो ये एक बार डिहाइड्रोजनेशन होता है। आर क्यू की वैल्यू इन्फिनेटिव रहती है। ये एक सवाल जो आपको याद करना है कि आर क्यू जो है वो इन्फिनाइट रहेगा, क्योंकि यार देखो यहाँ जो है ऑक्सीजन बिल्कुल भी यूज नहीं होती है, तो C O two upon O two करोगे तो फिर इनफाइनाइट आएगा। नेक्स्ट है जो प्रोडक्ट होती है वो कुछ जगह पर एसिड होंगे और कुछ जगह पर अल्कोहल होंगे, थोड़ा बहुत कार्बन डाइऑक्साइड भी रिलीज होती है। ठीक है, तो ये एक बेसिक सा डिफरेंस मैंने यहाँ नोट किया है। ठीक है, आगे चल के हम देखेंगे कि सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे GLYCOLYSIS से। तो GLYCOLYSIS एक ऐसा पाथवे है जो कि चाहे एनारोबिक RESPIRATION हो चाहे एरोबिक RESPIRATION हो, the common pathway of the substrate to break down और टू ऑक्सीडाइज। तो पार्शियल ऑक्सीडेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट अगर विद दैट पर्टिकुलर पाथवे जिसमें ऑक्सीजन का प्रयोग भी नहीं होता, ऑक्सीजन के बिना यूज किए ही GLYCOLYSIS होगी जिसमें कि आपका उसका पार्शियल ऑक्सीडेशन होगा जो भी आपका कार्बोहाइड्रेट रहेगा। ठीक है, तो पहले वो पढ़ा जाएगा फिर उसके बाद की चीजें पढ़ी जाएंगी। देखिए नेक्स्ट हेडिंग है हमारा एरोबिक RESPIRATION। एरोबिक RESPIRATION आपका चार पॉइंट में पूरा होगा। सबसे पहले GLYCOLYSIS चलेगी जिसका एक नाम होता है ईएमपी पाथवे, उसके बाद चलेगी लिंक रिएक्शन, उसके बाद चलेगा क्रेब्स साइकिल, उसके बाद टर्मिनल ऑक्सीडेशन। तो यहाँ से एक चीज आप समझ लीजिए, अगर आपसे पूछें GLYCOLYSIS कहाँ चलती है तो आपका आंसर होगा GLYCOLYSIS तो साइटोप्लाज्म में चलती है, बैक्टीरिया के भी साइटोप्लाज्म में चलती है, यूकैरियोट के भी साइटोप्लाज्म में चलती है। लिंक रिएक्शन अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपको ध्यान रखना है लिंक रिएक्शन जो है बैक्टीरिया में जाओगे तो साइटोप्लाज्म में ही चलेगी, लेकिन हमारे में अगर जाओगे तो यूकैरियोट्स में जाओगे तो आपको लिंक रिएक्शन जो है माइटोकॉन्ड्रिया का जो मैट्रिक्स होता है वहाँ चलेगी। क्रेब्स साइकिल जो है ये माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में चलेगा, बैक्टीरिया में ये साइटोप्लाज्म में ही चलेगा। टर्मिनल ऑक्सीडेशन जो है वो आपका बैक्टीरिया में तो इनर जो मेम्ब्रेन होती है, मीजोसोम जो होते हैं वहाँ होगा बैक्टीरिया में, और अगर आप हमारी बात करोगे तो हमारे में माइटोकॉन्ड्रिया की जो इनर मेम्ब्रेन होती है वहाँ चलेगा। तो ये कुछ लोकेशंस वाले सवाल हैं जो कि आपसे पूछ लेंगे। यूकैरियोट्स में इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, वहाँ आपका क्या होता है, ईटीएस चलता है, और मीजोसोम में बैक्टीरिया में चलता होता है। ठीक है, प्रोकैरियोट्स में चलता है। ये सवाल हैं जो आपको याद रखने हैं, ये पोजीशंस आपसे पूछी जाएंगी। GLYCOLYSIS का बहुत ज़्यादा सवाल पूछते हैं कि कहाँ चलती है, कहाँ चलती है, बता दो भाई, तो बता देना भाई कहाँ चलती है। ठीक है, तो नेक्स्ट हेडिंग हमारा है GLYCOLYSIS। तो today will complete this only, GLYCOLYSIS only. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पाथवे है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पाथवे है, आपको यहाँ से कुछ ना कुछ सवाल जरूर क्रिएट होकर के मिलेंगे। ठीक है, देखते हैं, लिखा है it is called as Embden Meyerhof Parnas pathway. तो इसके लिए एक सवाल आता है पेपर में कि ईएमपी पाथवे किसे कहते हैं। आपका आंसर होता है EMP pathway is also called as glycolysis. GLYCOLYSIS एक टेन स्टेप या फिर NCERT के अकॉर्डिंग देखो तो नाइन स्टेप का रिएक्शन है, नाइन स्टेप का मेटाबॉलिक पाथवे है जिसमें बहुत सारे एंजाइम हैं, ठीक है, जो कि रिएक्शंस को फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कराने में मदद करते होते हैं। कुछ रिएक्शंस आपके लिए इक्विलिब्रियम भी दिखाती हैं, कुछ रिएक्शन बैकवर्ड फॉरवर्ड दोनों तरफ चलती हैं, कुछ केवल फॉरवर्ड चलती होती हैं। एनर्जी लगती भी है, एनर्जी बनती भी है, दोनों ही काम होते हैं। यहाँ लिखा है कि एक ग्लूकोज का टूट करके, एक ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होकर के दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड के आपके सामने बनेंगे। साइट ऑफ GLYCOLYSIS अगर आप देखो तो साइटोप्लाज्म ऑफ द सेल है, हमने भी ऊपर बताया है आपको। Common in both aerobic and anaerobic respiration. तो ये एक बढ़िया सवाल जो आपको याद रखने का है, जिसमें थोड़ी बहुत, अ, याद करने की चीज चाहिए, मतलब क्लैरिटी चाहिए कि भाई चाहे RESPIRATION एनारोबिक हो चाहे एरोबिक हो, दोनों में पहला काम होगा कि आपका जो ग्लूकोज होगा, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होकर के भैया पहले बनेगा पायरुविक एसिड, बाद में कुछ होगा, ठीक है। It depends on the availability of the oxygen that is present और not. All steps are reversible except first, third and last step. तो ये एक लाइन है जो कि मैंने नोट की है, क्योंकि ये आपको याद होना चाहिए कि कौन कौन से स्टेप ऐसे होते हैं जिन स्टेप्स पर आपका आ, क्या बोलते हैं उसको रिवर्सिबिलिटी होती है और कौन से स्टेप पर ऐसा नहीं होता। तो पहला, तीसरा और लास्ट स्टेप ऐसा होता है जो आपका रिवर्सिबल है, बाकी सभी स्टेप जो है फॉरवर्ड डायरेक्शन में सीधे चलते होते हैं, ठीक है। और एंजाइम्स हर जगह लगते होते हैं, तो वहां से आपको एंजाइम लर्न करने हैं। आपको ध्यान रखना है दो पार्ट में GLYCOLYSIS बटी होती है। एक पार्ट आपका शुरू वाला होता है जो आपका खर्चे का पार्ट होता है, जिसमें कि आपका एक्सपेंडिचर हो रहा होता है, जिसमें आपकी एनर्जी लग रही होती है। एक हिस्सा होता है जिसमें आपकी एनर्जी बन रही होती है, वो बाद का हाफ होता है। तो हम पहले आपसे शुरू करते हैं, उससे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ। देखो भाई, प्लांट शुगर क्या है? प्लांट शुगर है सुक्रोज, ठीक है। तो सबसे पहले ये होगा, प्लांट के बारे में पढ़ रहे हैं तो प्लांट के बारे में बात करेंगे, है ना। तो प्लांट में सुक्रोज जो है वो ब्रेकडाउन होगा और सुक्रोज के ब्रेकडाउन होकर के एक एंजाइम है इन्वर्टेज, इन्वर्टेज एंजाइम की मदद से सुक्रोज टूट करके फ्रक्टोज और ग्लूकोज बनाएगा, ठीक है। पहला पार्ट ये ध्यान रखेंगे आप। फिर यहां से ग्लूकोज जो है आपके हैं वो जाएंगे GLYCOLYSIS में और फ्रक्टोज भी जाएंगे GLYCOLYSIS में यहाँ, ठीक है। तो ये वाली बात आप ध्यान रखना, fructose will also take part in GLYCOLYSIS Glucose will also take part in glycolysis, दोनों आपके GLYCOLYSIS में जाने वाले हैं, ठीक है। तो ये भी बात है कि भाई जाएंगे नहीं जाएंगे ये तो किसी ने देखा नहीं है, मतलब देखा नहीं मतलब ये है कि भाई ऐसा नहीं है कि हमेशा ही मतलब हमेशा ही GLYCOLYSIS होकर के ख़त्म होगा, मतलब और भी कुछ हो सकता है, ठीक है, डिपेंड करता है वो तो। लेकिन अभी के लिए हम ध्यान रखेंगे फ्रक्टोज जो है इसमें एंट्री लेगा, लेता है, फिर से ब्रेकडाउन होता है आगे, ग्लूकोज भी यहीं आता है, तो दोनों सबस्ट्रेट है, दोनों यहीं आएंगे, ठीक है। शुरू करते हैं ग्लूकोज से। तो सबसे पहली बात यह है कि ग्लूकोज जो है आपका छः कार्बन की एक शुगर होती है, जो कि आपका एक एल्डोज शुगर है, आपको पता होगा। छः कार्बन की एल्डोज शुगर हेक्सोकाइनेज एंजाइम की मदद से मैग्नीशियम आयन की प्रेजेंस में, जहां काइनेज एंजाइम होता है वहां आप मैग्नीशियम यूज कर लेना बिना हिचक, कोई दिक्कत बिना माने, ठीक है, मैग्नीशियम काइनेज लग जाएगा, ठीक है। ये सवाल क्रिएट होगा तो आप तुक्का मार देना कहीं पे, काइनेज देख के मैग्नीशियम लगा देना। तो यहाँ पर हेक्सोकाइनेज जो एंजाइम है उसकी मदद से यहाँ पर उसकी प्रेजेंस में क्या होता है, जो ग्लूकोज है उस पर छठे कार्बन पर फॉस्फेट ग्रुप एटीपी वाला लग जाएगा। तो एटीपी टूटेगा, एटीपी का ब्रेकडाउन होगा, तो यहाँ पर आपका एक फॉस्फेट ग्रुप ये देगा जो कि जाकर के ग्लूकोज के सिक्स कार्बन पर अटैच हो जाएगा। तो हमारे पास यहाँ बन जाएगा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। अब ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से कन्वर्ट होकर के, आइसोमराइज होकर के फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट क्यों बना है, ऐसा आपको याद रखने के लिए क्या सोचना है? ऐसा याद रखने के लिए आपको सोचना है कि भाई जो फ्रक्टोज है वो भी तो बेचारे कहीं आएंगे ना किसी न किसी स्टेप पर, तो at least we have to convert the glucose six phosphate into the fructose six phosphate, ठीक है ना। तो इसलिए अपन क्या कर रहे हैं, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को जो एल्डोज शुगर थी उसको एक कीटोज शुगर फ्रक्टोज में आइसोमेरेज एंजाइम की मदद से मदद कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो थर्ड थर्ड स्टेप पे हमारे कौन आ गए हैं, फ्रक्टोज आ गए, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट। तो अगर यहाँ फ्रक्टोज एंट्री लेगा तो वो इस स्टेप पर एंट्री लेगा यहाँ। तो यहाँ तक का स्टेप जो हुआ है ये कोई रेट डिटरमाइनिंग स्टेप्स नहीं थे, ठीक है। यहाँ तक कोई रेट डिटरमाइनिंग स्टेप नहीं, क्योंकि फ्रक्टोज भी आएगा ग्लूकोज से भी आ रहा है, ठीक है। इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि पहले स्टेप पर एटीपी खर्च हुआ था one three, one and three ATP खर्चा, सिक्स एंड नाइन एटीपी बनना, ये याद करना है। पहला तीसरा खर्चे का स्टेप है, छठा नौवा बनने का स्टेप है। तो यहां लिखा है कि फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट जो है वो phosphofructokinase PFK, PFK is the pacemaker enzyme of glycolysis. PFK glycolysis का पेसमेकर एंजाइम है जो कि आपका रेट डिटरमाइनिंग होगा, और यहां एक एटीपी का खर्चा होगा जिससे आपका फ्रक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट बनेगा। सॉरी यहां बाई नहीं लिखा गया, फ्रक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट बनेगा, ठीक है। तो ये एक एंजाइम आपको बहुत अच्छे से याद रखना होता है ये वाला, ठीक है। और ये जो स्टेप है यहाँ पर आपको एलोस्टेरिक एंजाइम है, एलोस्टेरिक मॉड्यूलेशंस होते हैं, यहाँ मॉड्यूलेटर्स होते हैं, तो वो आपको एलोस्टेरिक एंजाइम में मैं आपको पढ़ाऊंगा कहीं पे जाके, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा यहाँ पर फ्रक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट, जो कि एक कीटोज शुगर है, छह कार्बन की शुगर है। अब एक एल्डोज एंजाइम लगेगा, जो एल्डोज एंजाइम है वो इसको वापस एल्डिहाइड में कन्वर्ट करेगा। तीन कार्बन की सबसे छोटी sugar triose sugar, aldose sugar, that is glyceraldehyde. और अगर तीन कार्बन की सबसे छोटी शुगर कीटोज में देखें तो वो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन, दोनों ही C three H six O three हैं। ग्लिसरल्डिहाइड भी आपका एल्डोज शुगर है, सॉरी छोटी ट्रायोज शुगर है, और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन भी ट्रायोज शुगर है। तो यहाँ होता यह है कि छः कार्बन का फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट आपका थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड के दो मोल बना देगा मान लो, क्योंकि ये तीन कार्बन का शुगर है। एक मोल इसका आइसोमराइज होकर के डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि एक तीन कार्बन का कीटो शुगर है। अब होगा ये कि एक मोल जो थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड का है उससे आगे रिएक्शन शुरू होगी, और ये जो डाईहाइड्रोक्सीन फॉस्फेट है, एसीटोन फॉस्फेट है, ये भी आइसोमराइज होकर वापस आकर के फिर से यही करेगा आगे वाला काम। तो हम ये मान लेंगे कि आगे सब दो मोल दो मोल दो मोल दो मोल होंगे, ठीक है। यहाँ अभी एक मोल तो इसका है और एक मोल है इसका, ठीक है। तो आगे जो है सब दो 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 चलेंगे, क्योंकि ये वापस आकर के यही करने वाला है जो यहाँ हुआ है। मैंने क्या किया है, यहाँ पर एक फॉस्फेट डाल दी है जी। एनसीईआरटी क्या कर रही है, ये फॉस्फेट भी इसी स्टेप पर डाल रही है, अगले वाले पर ही, यहाँ पर, ठीक है। ये वाली बात आपको ध्यान रखनी है। अगर ये यहाँ नहीं डालते हो ऊपर तो आप ये यहाँ डाल रहे हो, ठीक है, इस पर, तो फिर ये बीच वाला रिएक्शन ये जो ये जो है ये खत्म हो जाएगा, ये नहीं रहेगा, तो फिर नौ स्टेप हो जाएंगे। अभी ये दस बनाए मैंने, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। तो दस में फिर एक तीन सात नौ हो जाएगा, छः नौ नहीं रहेगा, मतलब एटीपी जो है वो सातवें और नौवें पर बनेगा फिर, ठीक है, ये वाली बात आप ध्यान रखना। ओके, चलिए सातवें पर दसवें पर, सॉरी। फिर यहाँ है कि भाई आपका जो एक फॉस्फेट लली है तो वो फॉस्फेट जो है लग के आएगी तो वो वन थ्री बाई फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड बना रहा है। वन थ्री बाई फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड होगा क्योंकि अब एक फॉस्फेट और आ गया, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट डल गई है। अब आपका वन थ्री बाई फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड जो है, जो कि तीन कार्बन का शुगर है, उसका यहाँ पर इंजाइमेटिक ऑक्सीडेशन होगा। तो भैया ध्यान रखना, डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम लगे हैं, ठीक है, वो आपके पहली बार, पहली बार क्या है, एक ही बार GLYCOLYSIS में जो ऑक्सीडेशन होता है ना, वो आपका यहाँ पर होता है। तो दो मॉलिक्यूल मान लो आप ऊपर थे तो हमने दो ही एन ए डी लिए हैं और यहाँ पर दो N A D H two हमारे पास हैं। फाइनली आपके पास GLYCOLYSIS में से दो N A D H two निकले हैं। ये, ये दो N A D H two reduce product है जो कि फर्दर ऑक्सीडेशन के लिए अगर एरोबिक RESPIRATION होगा तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में जाएंगे।
ठीक है, और वहां जाकर के ये दोनों छः एटीपी बनाएंगे। मैं अभी आपको बताता हुआ चल रहा हूँ ये बात। अगर एरोबिक RESPIRATION है, या तो ये छः बनाएंगे वहां जाकर ये चार, तो ये वाली बात हम आपको बाद में समझाएंगे कब ये चार बनाएंगे और कब ये छः बनाएंगे। लेकिन ये फर्दर ऑक्सीडेशन के लिए GLYCOLYSIS से माइटोकॉन्ड्रिया में जाएंगे अंदर, अगर RESPIRATION एरोबिक है तो। और अगर RESPIRATION एरोबिक नहीं है, एनारोबिक है, तो फिर ये बेचारे जो है यहीं पर काम आएंगे। फिर आप आगे देखोगे कहाँ काम आएंगे। तो अभी क्या हुआ, ऑक्सीडेशन हुआ। तो जब आपका एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन होगा, जैसे फोटोसिंथेसिस में रिडक्शन हुआ था तो वहां आपका एसिड बना था एल्डिहाइड, और यहाँ ऑक्सीडेशन है तो एल्डिहाइड क्या बनेगा, एसिड बनेगा। यहाँ पर आपका दो मोल वन थ्री बाई फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के बने हैं। फिर से वही स्टेप आ गया है जहां एटीपी का फॉर्मेशन होगा। अब दो मोल हैं तो भैया यहाँ फॉस्फोग्लिसरोकाइनेज एंजाइम आ गए हैं। अब ये मैग्नीशियम आपको पता है काइनेज है तो होगा ही। अब यहाँ इनकी फॉस्फेट निकलेगी और दो एटीपी निर्माण होगा। तो दो एटीपी यहाँ पर हमें मिले हैं ये, ठीक है, ये ये वाली बात ध्यान रखोगे। आगे लिखा है कि दो इंटू दो मॉलिक्यूल थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के बने। भाई पहली कार्बन पे जो फॉस्फेट थी वो तो चली गई, अब आपकी कहाँ रहेगी, तीसरे पे रहेगी, तो तीसरे पे रहेगी तो थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बन गया। अब यहाँ क्या होगा, यहाँ एक इंट्रामोलिकुलर शिफ्ट होगा। ये एक अच्छा सवाल है कि GLYCOLYSIS में इंट्रामोलिकुलर शिफ्ट कहाँ होता है। तो इंट्रामोलिकुलर शिफ्ट हुआ है, इसका मतलब ये हुआ है कि फॉस्फोग्लिसरोम्यूटेज लगा है। तो म्यूटेज एंजाइम एक प्रकार का आइसोमरेज है, वो तब लगते हैं जब इंट्रामोलिकुलर शिफ्ट होती है। जैसे कि मान लो एक ही मॉलिक्यूल के अंदर फॉस्फेट ग्रुप तीसरे कार्बन से हटकर दूसरे पर लग गया, तो ये इंट्रामोलिकुलर शिफ्ट हुई है, है ना, ये वाली बात। तो यहाँ आपका टू फॉस्फोग्लिसरिक एसिड हुआ। अब आपका एक एंजाइम इनोलेज लगेगा, तो the most important enzyme that will convert the phosphoglyceric acid into the phosphoenol pyruvic acid. तो यहाँ दो मॉलिक्यूल फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड के बनेंगे, ये वाली बात ध्यान रखनी है। और ये बढ़िया सवाल है बहुत ज़्यादा कि आपको याद रखना है कि ये एक वाटर का मॉलिक्यूल यहाँ निकलेगा। आप भैया इसे मार्क कर लेना, सवाल बनता है इस पर, बढ़िया याद रखने वाला, ठीक है। अब आपके पास दो मॉलिक्यूल फॉस्फोइनोल पायरुवेट के हैं जो कि आपके भाई एंजाइम पायरुवेट काइनेज लगेगा, और पायरुवेट काइनेज एंजाइम की मदद से और मैग्नीशियम आयन और पोटेशियम आयन की हेल्प से एक्टिवेटर हैं ये। यहाँ वापस से अब आपका दो एटीपी फिर से बनेंगे, जो फॉस्फेट है इसके पास वो निकल कर बाहर आ जाएगी और आपका दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड के यहाँ बनेंगे। ये फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड कुछ एमिनो एसिड बना सकता है यहाँ से निकल करके। पायरुविक एसिड से भी आप एलेनिन एमिनो एसिड बना लेते हो, ठीक है। ये सवाल आते थे, अब तो नहीं आते हैं, ठीक है। ये तो ये आपका प्रिकर्सर हो सकते हैं किसी के, ये अलग बात है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है एरोबिक RESPIRATION में आगे जाएं, डिपेंड करता है, ठीक है।
तो भैया देखो अब आप क्या हुआ है कि GLYCOLYSIS खत्म हो गई है, आपके पास दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड के हैं, कहीं भी डीकार्बोक्सिलेशन नहीं हुआ क्योंकि ये तीन कार्बन का है और दो मॉलिक्यूल है, तो छः के छः कार्बन ग्लूकोज के उपलब्ध हैं। लेकिन इसमें हुआ यह है कि चार एटीपी निर्माण हुए हैं, चार एटीपी बने हैं, दो का हुआ है खर्चा। तो इस बार NEET में सवाल आया था ये कि ये पूछा गया था कि भाई net gain of ATP in GLYCOLYSIS पूछा था। तो कुछ बच्चों ने इसे छः तो ये जोड़ लिए ऊपर वाले, ये वाले, और दो ये जोड़ लिए नीचे वाले, आठ कर लिया इसको, ठीक है। देखो यार ऐसा है, वहां ना ये नहीं पूछा, बताया था एरोबिक होगा कि एनारोबिक होगा। तो ये जो छः और ये चार मैंने लिखा है ये तब की बात है अगर वहां लिखा हो कि RESPIRATION एरोबिक है, in aerobic RESPIRATION net gain of this this GLYCOLYSIS, तो आठ होगा। लेकिन अगर डायरेक्ट पूछ रहे हैं तो डायरेक्ट शुद्ध लाभ जो है वो कितने एटीपी का हुआ है, तो चार बने हैं, दो खर्चा है, तो दो एटीपी का शुद्ध लाभ हुआ है। ये वाली बात आपको ध्यान रखनी है, दो एटीपी का शुद्ध लाभ आपको यहाँ पर होगा, ठीक है, GLYCOLYSIS से, और दो एन ए डी एच टू मिलेंगे। RESPIRATION एरोबिक है तो ये आगे जाएंगे, फिर ये छः और या चार बनाएंगे, वो एक अलग बात है, ई टी एस में जाएंगे, वो एक अलग मसला है, आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपका GLYCOLYSIS, होप सो आपको ये ठीक लगा होगा, अच्छा लगा होगा। भाई देखो चीज़ें याद करनी पड़ती हैं, कुछ BIOLOGY है, कॉन्सेप्चुअल तो है ही है, साथ ही साथ रट्टा भी करना होता है। तो you have to learn all these things, but साथ साथ समझ समझ के आपको इसको लर्न करना है। किस रिएक्शन में कौन सा एंजाइम लगा, कहाँ कौन सी प्रोडक्ट बनती है, ये पूछ लेते हैं। रिवर्सिबिलिटी कहाँ होती है ये पूछ लेते हैं, ठीक है। पेस मेकर एंजाइम कौन सा होता है, ठीक है। इनिबिटर्स कहाँ लगते हैं वो मैं नहीं बताया, फ्लूरोएसिटेट वगैरह जो होते हैं वो इसको इनिबिट भी कर देते हैं, तो मैं ज़्यादा नहीं जा रहा हूँ इसमें, ठीक है। तो यहाँ तक का आज आपकी इस वीडियो में कन्वर्ट, अ, कंप्लीट कराया मैंने। नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर से लिंक रिएक्शन, क्रेब्स साइकिल वाला पार्ट पढ़ाऊंगा। थर्ड वीडियो में आपको पूरा करा देंगे चैप्टर, ठीक है। तो बार बार एक दो बार देखना, चीज़ें समझ में आएंगी, फिर किताब पढ़ना और अपने दोस्तों को शेयर कर देना, ठीक है ना। तो यार ज़रूर शेयर कर देना, मेहनत करने का मन तभी करता है, ठीक है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ। टेक केयर, बाय बाय।